प्रश्कार मित्रों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल में आज की इस वीडियो में हम सभी लोग टीजीटी और पीजीटी चित्रकला की तैयारी के लिए प्रेटी सेट हल करेंगी इस प्रेटी सेट में 20 प्रशनों की सिंखला मिलेगी 20 प्रशन आपके एक जाम के लिए बहुत ही लाबदायक है और अगर आपको वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा और सेर कर दीजिए अधिक से दिख लोगों को तो आज की 20 प्रशनों को हल करते हैं प्रशन नमबर एक में पूछा गया है में फुशेन का परसिद चिद्र किस माध्यम में निर्मित है आपसन है कैनवास पर जल रंग दूसरा आपसन है कैनवास पर तैलियोम एक्रोलिक रंग तीसरा आपसन है चारकूल और चाउथा आपसन है इमपेश्टो सही जबाब क्या होगा तो यहाँ पे सही जबाब जितने लोगों ने आपसल भी दिया बिल्कु सही है कैनवास पर तैलियूम एक्रोलिक मदर ट्रेसा जो है इस चिस सिंखला को हुसें साहब ने 1989 इस भी में बनाना अरंब किया था और इन चित्रों में तैल और एक्रोलिक रंग दोनों का प्रयोग किया गया है चलिए अगला देखते हैं प्रश्ण नमबर दो किस भारती आधनिक चित्कार को मंसूर वा बनारस हिंदू बिश्विद्याले ने मैशूर सारी मैशूर वा बनारस हिंदू बिश्विद्याले ने डिलीट की उपाध परतान की थे आपसन है राजा रभी बर्मा कि बेंटेप्पा मेशूर वा बनारस हिंदू बिश्विद्याले ने डिलीट की उपाध से सम्मानित किया थे चलिए अगला प्रशन देखते हैं अगला प्रशन है किस राजा के संवर्चन में पहाड़ी लग चित्रसायली की कांगड़ा उपसायली अपने चर्मोत कर्स प्राकाष्ठा पर पहुची आपसन है राजा गोवर्धन चंद राजा संसार चंद राजा दिलीट सिंग या राजा किर्थिसा सही जबाब यहां पर होगा आपसन भी राजा संसार चंद तो पहाड़ी लग चित्रसायली की कांगड़ा उपसायली अपने चद मुद्धकर्स पहुची थी राजा संसार चंद की काल में अगला प्रशन है कांगड़ा फैली के चित्रों का बीस है क्या है रागमाला है कृष्ण लीला है नायक नायका है या उप्युक्त सभी तो सही जबाब होगा आपसन टी उप्युक्त सभी तो रागमाला भी है कृष्ण लीला भी और नायक नायका बेद भी है कांगड़ा सहली के चित्रों का बीस है अगला प्रशन है मूर्थिकार अमर्नास सहहगल का जर्म कहां पर हुआ था पाकिस्तान में भारत में बंगलादेश में या बंगाल में तो सही जबाब होगा आपसर ए पाकिस्तान में तो मूर्तिकार परसिद मूर्तिकार अमर्टनास सहगल का जर्म पाकिस्तान के अटोक जिले में हुआ था 1922 में अगला प्रशन है पंजाब गढ़वाल और जम्बू के हिमाली तलहाटी में इन में से कौन सा स्कूल बनाया गया था अपसर है कोटा पाड़ी स्कूल जैपूर स्कूल या मुगल सही जबाब होगा यहां पर आप्शन बी पहाड़ी स्कूल अगला प्रशन है किस शितकार ने गीत गोबिन पर अधारित पेंटिंग सिंख्रला को कांगला सेली के अंतरगत बनाया था आप्शन है पर्खू, मानकू, भत्तू या सुशाला सही जबाब होगा आप्शन बी मानकू कांगला सेली में मानकू ने गीत गोबिन पर अधारित पेंटिंग सिंख्रला बनाई थी ये कांगला सैली के प्रमुक चितकार हैं और कांगला सैली के प्रमुक चितकारों में फर्कू, मन, मानकू भी आते हैं अगला प्रशन है किस नगर को गुलाबी नगर कहते हैं? जैपूर, दिल्ली, लखनू या बनारस सही जवाब होगा आपसन ए जैपूर को गुलाबी नगर के नाम से जाना जाता है अगला प्रशन है शाहिप से किस सैली के प्रमुक लख चितरों के चितकार थे? आप्शन है जोदपूर, किसंगर, मेवाड या जैपूर? सही जवाब होगा आपसन ए जैपूर अगला प्रशन है प्रशन नबर पच्चास भारती लख चितरों की बूदी सैली पर उतकर्ष किसके समय हुआ? आप्शन है राव छतर सिंग, राव भाव सिंग, सवाई जै सिंग, राजा उनमेज सिंग सहीज़ बाबा का आपसन दी, राजा उनमेज सिंग तो भारती लग चित्रों की बोधी शैली का उतकर्ष राजा उनमेज सिंके समय में हुगा अगला प्रश्ण है एक दूसरे को पान का पत्ता देते राधा वो कृष्ण को किसने चित्रित किया आफसन है मनसूर निहाल चन सहद दिन ये परखो तो किसन गड़ सैली का ये परशित चित्र है एक दूसरे को पान का पत्ता देते राधा कृष्ण के प्रमुक चित्रकार मोर धश निहाल चन्द है करें अगला परस्ण है बनी ठहनी का चित्र किस सैली में बना हुआ है कि मुगल कंपनी राजस्थ्थानी कशी जबाब हो गा आफस्थ लाजस्थानी के तो राजस्थान चित्रकार में कीशंगड सैली का बिसिष्ट अस्थान है और मरवार सैली की प्रमुक उपसैली चित्य सैली होने का स्रे इसी को प्राप्त है अगला प्रशन देखते हैं किसंगड़क का कौन सा सासत नागरी दास के रूप में परसिद्ध हुआ अगला प्रशन है अली रजा प्रमुक चित्यकार थे जोदपूर सैली के बीकानियर सैली के जैपूर सैली के या कोटा सैली के तो सही जबाब होगा अप्सन भी बीकानियर सैली के ये प्रमुक चित्यकार थे अली रजा अगला प्रश्टन है चावंड राग माला निमलिखित में से महत्यपूर चित्रित पांडुली है किसका मेवाड सेली का किशनगर बूधी या गुलेर सही जबाब यहाँ पे जितने लोगों ने आप सने दिया बिल्कुल सई है मेवाड चावध रागमाला मवार सहली में चितर पंडलिपी है अगला प्रशन है निम्लिकित में से कौन सो बिकल कला कि गखनी सहली के सही कर्मिक क्रम में है आपसन है वीदर, वेगार, गुरकूंडा या एहमद नगर वीदर गुरकूंडा या अहमत नगर बीजापूर गोलकुंटा और चौथा अपसने बेगार बेरार बीजापूर या अहमत नगर सही जबाग वह अपसन से अहमत नगर बीजापूर गोलकुंटा अगला प्रश्ण है निर्तंगाना निर्तंगानों यों पासवानों के चित्र बड़ी मात्रा में चित्रित हुए हैं कहाँ पे हैदराबाद एहमदाबाद गोलकुंडा या बिजापूर सही जबाब होगा आपसर सी गोलकुंडा अगला प्रश्ण है ताजमाल का निर्मा कहाँ पर हुगा था आगरा अवरिस्तर दिल्ली बिहार सही जबाब होगा यहाँ पर आपसर ले आगरा अगला प्रश्ण देखते हैं पितरा दिवरा तक्नीक क्या लगाने किसे जुड़ी है काश्ट में धात केतार सीसे के फ्रेम में दागदार रंगीन काच पत्थर में अर्ध मूलवान पत्थर या काश्ट में हाथी दात सही जबाब यहाँ पर होगा आपसर सी पत्थर में अर्ध मूलवान पत्थर अगला परशन है और इस वीडियो का लास्ट परशन है मनसूर और मनोहर इसके मसहूर दरवारी चितकार थे उस्ताद मनसूर और मनोहर किसके परसित दरवारी चितकार थे आपसन है साजहा जहागीर अकबर यहिमाउ तो यहाँ पर सही जवाब जिदने लोगे ने आपसन भी दिया है बिल्कुल सही है उस्ताज मंसूर और मनुहर जहागीर के दरवार के परसे चितकार थे और जगिर के दरवार के पच्छियों का सबसे बड़ा चितकार उस्ताज मंसूर को ही माना जाता है यहां 20 प्रशन आपके पूरे होते हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक और सेहर जरू कीजिएगा अगले प्रेट्री सेट में फिर मिलते हैं तब तक के लिए जाहिंद